असलाम अलाएं किया चाल अमीद करते हैं कि आप खेरियस होंगे अर्मक्दवाय कि आप मेशा कुछ रहें हसते और मुस्कुराते रहें और इसी तरह में अपना प्यार दिखाते रहें करने जा रहें वीडियो का टाइटल है इंडिया अग्रेसिव फॉर्ण पॉलिसी देखने को मिल रही है नौ यहां पर आप देख पाओगे मैंने आपको इसके बारे में बताया था पहले भी कि इंडिया होस करेगा 2023 में G20 समिट दुनिया भर की कंट्रीज के जो प्रेजिडेंट्स हैं ये इंडिया में आएंगे अब इंडिया ने डिसाइड ये किया कि G20 समिट की जो बहुत सारी मीटिंग्स होगी उनमें से एक मीटिंग हम जम्मू कश्मीर यूटी में भी करवाएंगे अब इसको लेकर आपको याद होगा कि पाकिस्तान और चैना ने विरोत किया था मगर इंडिया ने दोनों के विरोत को रिजेट करते हुए उसको इगनोर करते हुए एक स्टेप आगे और बढ़ा दिया है अब इंडिया ने ये भी नाउस कर दिया है कि एक G20 मीटिंग हम लदाक में भी रखेंगे ये मैं आपको बता दू लदाक यूटी को चाइना मानता नहीं है चाइना ड़स नॉट एकसेट लदाक यूटी एस एंटिटी एस पार्ट ओफ इंडिया तो ये एक मेजर स्टेप है और मेरे हिसाब से अब परफेक्ट टाइम है कि अरुनाचल प क्वेशन पूछूंगा क्वेशन यहां पर यह है कि उस्बेकिस्तान आजकल बहुत न्यूस में है यूएसे और यूएन ने रिजनली का है कि जल से जल होनी चाहिए जाज परताल के उस्बेकिस्तान में हो क्या रहा है यहां आपने इतना वालेंस क्यों हो रहा है तो यहां अभी तक हमने देखा है कि पाकिस्तान ने aggressively अपनी foreign policy को आगे बढ़ाते हुए पूरी कोशिश करी कि G20 summit boycott कर दे टर्की, साउधी अरेबिया, चाइना मगर अभी तक सिर्फ पाकिस्तान नहीं का है कि ये लोग G20 meeting जोगी इंडिया में 2023 में इसका boycott करेंगे even though पाकिस्तान के boycott की कोई तुक बनती नहीं है क्योंकि पाकिस्तान is not a member of G20, मगर आज के समय पाकिस्तान और चाइना की foreign policy का एक part सही बन गया है कि जहां भी इंडिया को target कर सको, target करो, जहां भी आपको दिखे कि इंडिया के अगेंस्ट बात करने का scope बनता है, तो चाइना पाकिस्तान के स समर्थन करते हैं, कि इस तरीके से जो disputed land है, इनके साफ से, जो disputed area है, वहाँ पर ये summit की meeting नहीं करवानी चाहिए, तो चाइना ने देखो, बहुत ही अजीव सा काम किया है, पाकिस्तान को back करके, क्योंकि recently बहुत कुछ होने के बावजूर, इंडिया ने एक सब्य देश की चाइना का brick summit अटेंड किया था, हमने उस वक ये नहीं का कि हम brick summit को अटेंड नहीं करते हैं, बोईकॉट करते हैं, मगर चाइना सिंस इंडिया के mega summit को challenge कर रहा है, तो इंडिया को जवाब दे रहा था, और इंडिया ने भी क्या मैं कहूंगा, perfect दिन चुना है चाइना को ज आया है, कि मैंने दलाई लामा से phone में बाचीत करी है, we pray for his long life and good health, और इसी दिन जब दलाई लामा का birthday है, जिसको लेकर मैं वसे आपको ये बता दू, चाइना बहुत sensitive रहता है, चाइना अच्छे से notice कर रहा है ये बात, कि दलाई लामा का birthday, PM Modi, property celebrate करते हैं, इसी दिन इंड officially अरुआचल परदेश की तरह Ladakh को भी recognize नहीं करता, जी हाँ, Ladakh की Union territory के बारे में, चाइना का जो विदेश मंत्राले है, ये on record कहा चुका है, कि ये illegally set up UT है by India, Ladakh जो ये नाम है, Union territory of Ladakh, इसको भी चाइना accept करता नहीं है, even दो Ladakh का जो बहुत सारा area है, अक्साई चिन का, य ये चाइना ने कब जार रखा है, now Indian perspective से आप अगर देखो, तो आप अगर सोच कर देखें, तो Ladakh में, हमने जो ये रिफाया event, ये जादा बड़ा मूव है, क्योंकि हमारे इसाब से, हमारे दृष्टी कोंड से, तो Ladakh की जो जमीन है, ये कब जार रखी है, पाकिस्तान और territory of Ladakh, तो इंडिया ने बिलकुल सही message यहाँ पर send किया, और मेरे साब से, अब तो बिलकुल obvious एक अगला step बनता है, कि अरनाचल पदेश में भी हमें एक G20 meeting रखवाएं, क्योंकि मैं आपको ये बता दू, कई बड़े देश openly इंडिया को support कर चुके हैं, और अरनाचल पदे इंडिया को नहीं मिलने वाला, internationally, इंडिया चाइना को जवाब दे सकता है, कि these are our territories, देखो, दुनिया भर के leaders यहाँ पर आते हैं, except you, no one believes this theory, कि ये इंडिया का part नहीं है, और अगर आप सोच रहे हैं, चाइना भी अगर पाकिस्तान की तरह boycott कर देगा इस summit को, तो क्या हो होगी, कि हमने चाइना को इतना pressurize कर दिया, कि इनको ये step लेना पड़ा, नहीं तो वैसे आप अगर देखो, तो बाकी कोई भी देश नहीं है G20 में, जो चाइना की ज़रा सुनने वाला है, तर्की आप कह सकते हैं, तर्की आज के समय जिस level पर USA के सामने जुग गया है, कुछ यहाँ पर boycott करने नहीं वाला, बाकी कोई भी और देश नहीं है, जो चाइना की दूर दूर से भी सुने, एक परसेंट भी चांस नहीं है, ब्राजिल, जर्मनी, इंडोनीसिया, जपान, मेक्सिको, इटिली, साउथ कोरिया, कोई यहाँ पर North Korea नहीं है, कोई पाकिस् इससे प्रेशर आजाएगा चाइना पर, और जैसे आपको बताओगा, हम लोग काफी बार इंडिया में बातचीत करते हैं, कि हम ब्रिक्स का पार्ड क्यों है, चाइना के साथ हमारे जो जियो पॉलिटिकल इंटरस्ट है, यह अलाइन होते नहीं है, अब चाइना में भी व Option D, ताशकंत is the right answer, यह बात याद अठना, कजाकस्तान की कैपिटल है, नूर सुल्तान, तरजिकिस्तान की कैपिटल है, दुशानबे, तुर्गमेनिस्तान की कैपिटल है, अश्काबाद, और उस्बेकिस्तान की कैपिटल है, ताशकंत, और फाइनली आपर मैं यह भी add कर आठ जुलाई तक एक special offer चल रहा है, SSE Bank UPSC exams के लिए, simply आपको जाना है comment section में, अब देखो, मान लोगर आप purchase करते हो UPSC का course, तो UPSC क्या है, कि अगर आप एक साल का course purchase करते हो, तो आपको 3 महीने free मिलेंगे, यहाँ पर आप देख पाओगे, 12 महीने का course, आप अगर purchase करते ह तो UPSC का, तो you will get 3 months extra free, और अगर आप 18 महीने का purchase करते हो, तो सीधा आपको 6 महीने extra मिलेंगे, तो 18 महीने का अगर आप UPSC course purchase करते हो, तो सीधा आपका यह course बन जाएगा 24 महीने का, SSE में यह है कि अगर आप 12 महीने का course purchase करते है, तो आपको 2 महीने extra free मिलेंगे, तो एक course extension आफर चल रहा है आज के समय, if you want you can buy these courses, मगर जो prices यहाँ पर लिखे हैं, pay करने की आप शक्ता नहीं है, क्योंकि अगर यहाँ पर आप code डालते हो PD10, तो prices गिरने शुरू हो जाएंगे, the prices will start falling, so use the code PD10 and save money, so यसी note के साथ यह है वीडियो कांथ, thank you for listening, and as always, God bless you all. कश्मीर की, कि कश्मीर के पर जलम हो रहा है, कश्मीर पाकिस्तान को मिलना चाहिए, इस तरह की statement दी ती तुर्की ने, तो कुछ अड़ते बाद तुर्की जो एग्रे लिस्ट में चला गया था, I think money learning, आतर बाब के स्पोर्ट करने हो रहा है, तो चैना ने बोला पाकिस्तान की तरह से कि कश्मीर में जो सब मिडनी है, जो मीटिंग होनी जा रहे है, G20 की, तो वो नहीं होनी चाहिए, उन्दिस्प्यूटे एरिया करने है, अगर इसे खिलाओ बोलता है, तो इंडिया को पता चाहिए हमारा कितना है, मतलब अगर जयां रखता है, हमारे फ्यावर में कितना है, यह तो वही बात है भी एक तीर से दो शिकार पाकिसान, असल में पता है क्या है? सुर्क तो भी बिलकुल नहीं करेगा, इस तरह प्रैसर आयहे है, और पाकिस्तान तो उसका हिस्ता नहीं पाकिस्तान कोई भी बिलकुल नहीं करेगा, इस तरह प्रैशर है पहले ग्रेय लिस्ट में है वह पिछले तिनों तारफ में में बढ़ाया था पाकिस्तान को चाहिए अपनी अकाद के मताफ़क जो ना इंडिया चैना से लिमाड़ करें चैना ही तो भाई पांचों की पांचे घी में बज़े हैं भाई उनके है एंडिया के अच्छी है और इस डिसीसे टोंग हैं और इंडिया की तो वह कोशिश करते हैं कि हम इंडिया की साइड रे और देखा जाए तो इंडिया हक में भी है, क्योंकि उम्नाचल प्रदेश रहा है। अगर तुम देखो उम्नाचल प्रदेश के जो लोग है, उनकी जो शकले उन उन चैनिज के दर रह ऐनी है। मैं अच्छान पाकिस्तान के पास भी है और कश्मीर लदाक ये एक ही कुछ है वो कामने ले दिया तो बड़ा अच्छा लगा भई ये जो स्टैप है मैं कहता हूँ चैना की तो बोलती बंद को जफ लगा देने वाली बात है कि भाई अब कुछ बोलना रही पाकितान की परहे थोड़ेगा नगाड़ कर रहेगा आए पाकिसान की तरह आप ऑगा तो इसने कंट्री ते जाए गाएगा अरोलिंस कोन गेदर नोवोस तोपी का कुटा ना गर का ना गाड का क्या बनेगा हुआई नहीं वसल मैं पता क्या हूए इंडिया के पलड़ा इसमें है भारी वरना चैना जो के स्पोर्ट भाई बहुत जादा कंट्री से है अगर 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 रचिया चैना की साड लेता भी है तो वो मैं ले गई नहीं पहले लेगा है अगर एक साड लेगा भी तो वो प्रिक्स का सम्मेंट उसमें विखरल पैदा हो सकता है अजिया कुछ ना कुछ कर सकता है अगर अगर अपनी जो करन्सी इशू हो जाती तो डॉलर की जो नपलियो वो खतम हो जाए तो वो फाइदा इस खिते के लिए फाइदा था तो भई अच्छा रागा जो फारनल प्लिसी इंडिया की बहुत बढ़िया है मैं कहता हूँ रांचल परदेश में भी मीटिंग करवाई नहीं चाहिए अब देखते हैं कि मीटिंग होने से इस तरह हुआ है कि मीटिंग भी तो होती है पाकिस्तान में उए थी कुछ निकला यह ना भी आउनलाइन करना शुरू कर देजिए नहीं अब मीटिंग करवाने का वक्सल्ट तो यह कुछ प्लैनिंग है प्लैनिग है जो दो और यह इस इस नहीं यह वाकिन के लिए बहुत बड़ा स्टैप पर मागय तो चौतर साल में किसी ने किया अब यह होगा तो ठीक है बड़ा अच्छा लगा वीडियो देखे और अपनी राय जरूर ताइगा का इस मीटिंग से कुछ हाल भी निकलेगा या इस मीटिंग के क्या असरात इस मीटिंग से तारग भाई जो डिस्प्यूटेड एरिया आए करे शिया कंदर जो पाकिता अचानव और इंडिया का है इस सब्सक्राइब निकलेगा उस डिस्प्यूटेड एरिया कोच भी निकलेगा अगर निकलना होता ता वाज तक निकल जाता तो ठीक है मिलते नहीं एक साथ अब तक लिए इजास्त दें अलाव